हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने परिवार के अंदर। दोस्तों वक्त हो चुका है अपने साइंस की क्लास का, अगले 15 से 20 मिनट के अंदर अनुवांशिकी टॉपिक है वो पूरा करने वाले हैं। चलिएगा दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला ही क्वेश्चन बिना टाइम खराब किए, वंशागति का गुणसूत्रवाद किसने प्रस्तुत किया? डॉक्टर ब्रिज ने, मेंडल ने, सटन और बवेरी ने या मॉर्गन ने? वंशागति गुणसूत्रवाद की बात करें तो किसके द्वारा है यह प्रस्तुत किया जाता है? गुणसूत्रीय सिद्धांत क्या होता है दोस्तों? जिसमें गुणसूत्र प्रत्येक युग्मन के समान भूमिका निभाते हैं, जिसमें दोस्तों गुणसूत्र एक पीढ़ी से अगले पीढ़ी के मध्य तो सेतु का निर्माण करने का कार्य करते हैं, वो गुणसूत्रवाद होते हैं दोस्तों। याद रखना, यह होता है गुणसूत्रीय सिद्धांत। चलेगा। अनुवांशिका का पिता दोस्तों किसे कहा जाता है? मेंडल, मेडल। अनुवांशिकता पिता, अनुवांशिकता का पिता मेडल को कहा जाता है दोस्तों, याद रखना। और आपसे किसने प्रस्तुत किया गुणसूत्रवाद दोस्तों? ये वंशागति ये प्रस्तुत किया सटन और बबेरी ने दोस्तों। ऑप्शन है सी आपका सही है। पुनेट वर्ग में से हम किसका अध्ययन करते हैं? कोशिका जैव विज्ञान, जैव विकास, प्रकाश संश्लेषण या अनुवांशिकी। पुनेट वर्ग में हम किसका अध्ययन है वो सबसे पहले हम करेंगे दोस्तों, इसके बारे में बताता है, वो करते हैं अनुवांशिकी। अब थोड़ी सी आज फाइल दोस्तों सही नहीं बनाई है टीम ने। अनुवांशिकी शब्द सर्वप्रथम किसके द्वारा है वो दिया जाता है शब्द विलियम बेटसन के द्वारा। कौन से? विलियम बेटसन, यह देता है सबसे पहले अनुवांशिकी शब्द। और इसका पिता दोस्तों कौन है? ग्रेगर जॉन मेडल दोस्तों, ये हमने यहाँ पर हमने बात ही कर ली मेडल दोस्तों, ठीक है। और इसकी इकाई दोस्तों पूछ ली जाए, अनुवांशिकी इकाई होती है जीन। कौन सी इकाई? जीन। और विज्ञान की वह शाखा जिसमें वंशागति व विविध अपने विभिन्नता का अध्ययन करते हैं उसे अनुवांशिकता कहा जाता है। ये इसकी डेफिनेशन है। मानव जाति के लिए लिंग निर्धारण किस विधि पर आधारित है बताओ। मनुष्य में गुणसूत्र कितने होते हैं दोस्तों? मनुष्य में गुणसूत्र, यह सबसे पहले यही प्रश्न बनता है। 46 गुणसूत्र होते हैं, जोड़ी में पूछ ले तो 23, ठीक है, जिसमें दो प्रकार के होते हैं। 22 तो होते हैं दोस्तों किस प्रकार के? कायिक गुणसूत्र जिसे ऑटोसोम कहते हैं, कायिक गुणसूत्र जिसे कहा जाता है ऑटोसोम, याद रखना। और फिर होते हैं दोस्तों एक्स एक्स या दोस्तों आपके एक्स वाई, ये होते हैं आपके लिंग गुणसूत्र या एलोसोम दोस्तों, जो अपने लिंग निर्धारण करने का कार्य है यही गुणसूत्र करते हैं दोस्तों। चलेगा, कुल मिला के माने तो वाई अपना गुणसूत्र ये लिंग निर्धारण का प्रमुख दोस्तों कार्य है, ये करता है। तो कुल मिला के X X Y X Y, ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, आज फाइल गजब नहीं बनाई है सर, क्या हो गया आपको?
सारी क्वेश्चन डेफिनेशन लिखने का कहीं ऑप्शन भी नहीं है यहाँ पे। चलिए दोस्तों आज फाइल है थोड़ी सही नहीं है, थोड़ा सा एडजस्ट करिएगा आज। जीवों के शरीर में अनुवांशिकता की मूल इकाई है जीन, गुणसूत्र, डीएनए या केंद्रक। जीन की खोज किसने की थी? जोहानसन ने दोस्तों, जोहानसन ने, याद रखना। चलेगा। और ये डीएनए की क्या होते हैं? खंड होते हैं जीन, डीएनए के खंड होते हैं, और यही आपकी अनुवांशिकता की मूलभूत इकाई होती है जीन। अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था। गुणसूत्र की बात करें दोस्तों, ये होती है, इसकी खोज की थी स्ट्राक्स बर्गर ने दोस्तों, स्टार्स बर्गर के द्वारा इसकी खोज वो की जाती है। केंद्र की खोज की जाती है दोस्तों रॉबर्ट ब्राउन ने, रॉबर्ट ब्राउन ने दोस्तों इसकी खोज करते हैं। और डीएनए की खोज करते हैं फ्रेडरिक मिसर दोस्तों, फ्रेडरिक मिसर दोस्तों इसकी डीएनए की खोज करते हैं, याद रखना। चलिएगा अगला क्वेश्चन, वर्णदाता का जीन गुणसूत्र किस गुणसूत्र पर स्थित है? वर्णांता का बताओ, वाई गुणसूत्र, तेरहवें गुणसूत्र, एक्स गुण, सॉरी वाई एक्स गुणसूत्र, इक्कीसवां गुणसूत्र। दोस्तों इसमें दोस्तों रोगी है ना, ये लाल व हरे रंग में दोस्तों क्या नहीं कर पाएगा, विभेद नहीं कर पाएगा। ये अपना वर्णांधता रोग होता है, और जिसमें आपका एक्स गुणसूत्र पर दोस्तों ये होता है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। इक्कीसवां गुणसूत्र दिया था डाउन सिंड्रोम ने दोस्तों, डाउन सिंड्रोम जिसे ट्राइसोमी कहा जाता है दोस्तों। डीएनए फिंगरप्रिंट की खोज किसने की? लाल सिंह, वीके कश्यप, एलेक जेफरी या Kary Mullis. DNA fingerprint lab पूछ ली जाए दोस्तों, लैब कहां पर है? तो ये आपकी है हैदराबाद। कहां पर है? हैदराबाद के अंदर डीएनए फिंगरप्रिंट लैब है, जिसमें दोस्तों डीएनए क्या होता है, जिसमें आपके प्रत्येक जो इकाई में पाई जोन वाले पाए जाने वाले दोस्तों डीएनए की विभिन्नता पार्ले अपने जो मोजिफस के आधार पर व्यक्तिगत पहचान करते दोस्तों इसके अंदर। भारत में खोज करने की बात कर ले दोस्तों तो लाल सिंह और वीके कश्यप, ये तो दोस्तों दोनों के द्वारा कब की जाती है? भारत के अंदर खोज, ठीक है। और डीएनए की सर्वप्रथम खोज करते हैं एलेक जेफरी दोस्तों, याद रखना। और ये केरी मुलिस है ना, ये पीसीआर की खोज करते हैं, पीसीआर, पीसीआर तकनीक की खोज इनके द्वारा है की जाती है, याद रखना। चलिएगा, मेंडल के नियमों के पुनः खोज करता थे एरिक सोरमे, अपने सेरमेक, हुर्गो डिव्रीज, कोरेंस या उपरोक्त सभी।
ये नव मेंडलवादी थे दोस्तों आपके Erich Tschermak, Hugo de Vries, Karl Krenz, ये ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। चलिएगा अगला क्वेश्चन, दो जोड़ी लक्षणों से अधिक लक्षणों वाली समान प्रजाति का आपस में संकरण कहलाता है। एक संकर संकरण या द्विसंकरण या बहुसंकरण या उपरोक्त में से कोई नहीं। एक संकरण में होता है एक जोड़ी लक्षण, क्या होता है? एक जोड़ी लक्षण। इसमें द्विसंकरण में आपकी दो जोड़ी लक्षण और बहुसंकरण में अपने बहुत सारे दो से अधिक लक्षण, ऑप्शन सी। एक संकर या संकरण मेंडल में किस नियम पर आधारित है बताओ? यह प्रभाविता नियम। और प्रभाविता नियम क्या होता है? जब जोड़ी के दोनों कारक आपस में अलग दो होते हैं, दो जोड़ों को केवल एक ही कारक अपना लक्षण प्रकट करता है, जो लक्षण प्रकट करेगा उसे प्रभावी तथा लक्षण प्रकट नहीं करेगा उसे अप्रभावी कहते हैं। यह आपका मेंडल का प्रमुख आधारित नियम था दोस्तों। डीएनए में कौन सा नाइट्रोजन क्षार उपस्थित नहीं होता? एडिनिन, यूरेसिल, साइटोसिन या ग्वानिन? बताओ। डीएनए के अंदर दोस्तों बात करें, डीएनए में ये होता है टीसीएजी, थाइमिन हो गया टी से, सी से हो गया दोस्तों साइटोसिन, और ए से हो गया आपका एडिनिन, और एक हो गया ग्वानिन दोस्तों जी से। आपने याद रखना थाइमिन, साइटोसिन, एडिनिन या ग्वानिन, ये हो गया डीएनए। और एक होता है आरएनए, और आरएनए का क्या अर्थ होता है? यूरेसिल, साइटोसिन, एडिनिन और ग्वानिन दोस्तों, यूसीएजी दोस्तों, यूसीएजी ये होता है आरएनए का। तो आपसे कौन सा नहीं है? तो यूरेसिल नहीं है दोस्तों, यूरेसिल, और ये हो जाएगा आपका आरएनए से संबंधित, याद रखना। चलिएगा, ड्रोसोफिला फल मक्खी में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? आठ, छह, दस, चार। बताओ दोस्तों, इसमें होती है आठ, ऑप्शन ए। मेंडल ने अपना संकरण प्रयोग किस अवधि में किए थे? अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ तिरसठ, अठारह सौ चालीस, अठारह सौ पचास, अठारह सौ इक्यावन, अठारह सौ उनहत्तर, अठारह सौ पचासी, अठारह सौ साठ। मेंडल के द्वारा मेंडल का पूरा नाम था ग्रेगर जॉन मेंडल, जिनका जन्म होता है दोस्तों, याद रखना, जन्म पूछ लिया जाए दोस्तों 22 जुलाई 1822 को मेंडल का जन्म होता है 22 जुलाई को। और मृत्यु पूछ ली जाए, मृत्यु होती है 6 जनवरी अठारह सौ चौरासी को, जो गुर्दे की बीमारी थी उसके, सॉरी गुर्दे की बीमारी थी उसकी वजह से दोस्तों, ठीक है। और इनके द्वारा अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ तिरसठ के अंदर इसका प्रयोग है वो किया गया था। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। और निष्कर्ष निकला था इनका अठारह सौ छियासठ के अंदर। चलिएगा, सेंट्रल डोगमा सिद्धांत के प्रतिपादक थे दोस्तों Francis Crick, James Watson, Maurice Wilkins या रोजलैंड फ्रैंकलिन दोस्तों बताओ। वो थे फ्रांसिस दोस्तों, ऑप्शन ए, जो आरएनए और डीएनए का अनुवाद और अनुलेखन किया था दोस्तों। मानव में लिंग गुणसूत्र युग्म में संख्या कितनी होती है दोस्तों? एक, दो, तीन, चार। तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं मनुष्य के अंदर, इसमें कायिक और अपने लिंग गुणसूत्र होते हैं। कायिक में दोस्तों एक से बाईस तक जोड़ी होती है, ठीक है। और लिंग में आपके कितने होते हैं? एक्स एक्स या एक्स वाई, जो एक जोड़ी होती है। तो कुल मिला के एक ही दोस्तों, युग्म में संख्या कितनी होती है? एक। अनुवांशिक शब्द दिया गया ग्रेगर जॉन मेंडल के द्वारा, एरिक शेरमेक द्वारा, बेटसन द्वारा, कॉर्ल कोरेंस द्वारा। अनुवांशिकी शब्द, अनुवांशिक शब्द का अर्थ होता है विज्ञान की वह शाखा जिसमें वंशागति का एवं विभिन्नता का अध्ययन करते हैं, अनुवांशिकी कहा जाता है। और अनुवांशिक का पिता पूछ लिया जाए तो वो थे मेंडल दोस्तों, और जीन है इनकी इकाई। तो शब्द किया गया, तो शब्द पूछा है आपसे दोस्तों, ना कि दोस्तों पिता, तो शब्द दिया था बेटसन के द्वारा, और इन्हें आधुनिक अनुवांशिका का पिता भी कहा जाता है। आधुनिक अनुवांशिक का पिता पूछ लेना तो बेटसन है, याद कर लेना, ग्रेगर जॉन मेंडल मत कर देना यहाँ पे, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। विपरीत लक्षणों के संकेतकों को जीनी जोड़े को कहा जाता है, एलील, एफ वन पीढ़ी, जीनी प्रारूप, एकल संकर। दोस्तों बताओ, जीनी प्रारूप हो गया जीन का संगठन, क्या हो गया? जीन का संगठन, याद रखना। एकल संकर का अर्थ हो गया जिसमें एक जोड़ी कारक के लक्षण से की वंशागति हो, और संकेतों जीनी जोड़े को दोस्तों कहा जाता है एलील, ऑप्शन ए। दो गुलाबी रंगों का रंग के फूलों में क्रॉस करते हैं, पर एक लाल, दो गुलाबी, एक सफेद फूल की संतान प्राप्त हुई, तो क्रॉस की प्रगति कैसी होगी दोस्तों?
जे गुलाबी गुलाबी, तो आर आर से आपकी आर आर, फिर एन से तो समरूपता करके आपकी आर एक और आर स्मॉल, और कुल मिला के ये स्वपरागण की आपकी बन रही है ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से किस पौधे की बीज की आकृति दर्शाने वाले प्रभावी एलीन होगा दोस्तों? ये क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में नहीं आएगा दोस्तों, क्योंकि इस प्रकार के प्रश्न नहीं देगा एग्जामिनर आपसे, केवल आपके थ्योरेटिकल चीजों के प्रश्न देने वाला है। ये आपकी थोड़ी सी अलग प्रकार का क्वेश्चन हो गया है। अप्रभावित होता है आपका झुरीदार, अप्रभावी झुरीदार, और प्रभावी होता है गोल। प्रभावी का अर्थ होता है दोस्तों जो लक्षण प्रकट करेगा, और अप्रभावी का अर्थ होगा जो लक्षण प्रकट नहीं करेगा, वो आपका हो जाएगा। चलेगा। विषम युग्मन की संतान और उसकी समयुग्म की जनक के मध्य संकरण कहलाता है परीक्षण संकरण, प्रभावी संकरण या पूर्वज संकरण या शुद्ध संकरण। बताओ, ये पूर्वज संकरण कहलाता है ऑप्शन सी। सहलग्नता को समझाने के लिए मार्गन ने चयन किया रेत मक्खी का, फल मक्खी का, सफेद मक्खी का या मकड़ी का? वो करते हैं फल मक्खी का दोस्तों, जिसमें आठ है गुणसूत्र पाए जाते हैं। जब किसी गुणसूत्र में युग्म में विकल्पी एक दूसरे की भिन्नता हो तो वह अवस्था कहलाती है। सहयुग्म जी दोस्तों कौन सी होगी? युग्म विकल्पी एक समान हो दोस्तों, वो आपके सहयुग्म जी हो गए। विषम युग्म जी हो जाएगा दोस्तों, एक दूसरे भिन्न हो गए। और आपके फिनोटाइप के अंदर लक्षण किस प्रकार के होते हैं? सजीव के बाहरी लक्षण आपको दिखाई देंगे। और जीनोफाइट्स में जीन होते हैं जिनका प्रारूप सजीव में पाए जाने वाला जीनों का संगठन होता है दोस्तों। चलिएगा, मानव की अंगुलियों में विकार और कौन से रोग के लक्षण आपके होते हैं बताओ। एडवर्ड सिंड्रोम, और ये होते हैं अठारहवें गुणसूत्र पर दोस्तों, अठारहवें गुणसूत्र पर ट्राइसोमी पर। पटाऊ सिंड्रोम तेरहवें गुणसूत्र पर दोस्तों, तेरहवें गुणसूत्र जिसे कहते हैं ट्राइसोमी। अपने मंगोलिज्म दोस्तों ये होता है आपके इक्कीसवें गुणसूत्र पर। और टर्नर सिंड्रोम होता है दोस्तों आपके एक्सवें गुणसूत्र पर दोस्तों। ट्राइसोमी का अर्थ होता है दोस्तों, और ये होता है मोनोसोमी। ट्राइसोमी का अर्थ होता है गुणसूत्रों की संख्या में वृद्धि, और मोनोसोमी का अर्थ होता है गुणसूत्रों की संख्या में कमी। चलेगा, तो एडवर्ड सिंड्रोम हो जाएगा अंगुलियों के विकार में रोग के लक्षण के लिए। डीएनए की द्विकुंडलित संरचना किस वैज्ञानिक के द्वारा दी गई बताओ।
मैं एक बार और बता देता हूं, डीएनए की खोज की थी फ्रेडरिक मिशर के द्वारा दोस्तों, फ्रेडरिक मिशर के द्वारा। शब्द दोस्तों दिया था जेकेटिस के द्वारा, जेकेटिस के द्वारा, याद रखना। और इसमें आवेश किस प्रकार का होता है? डीएनए में आवेश होता है माइनस में, ऋणात्मक होता है, याद रखना दोस्तों, ठीक है, आवेश ऋणात्मक होता है। और डीएनए की फुल फॉर्म होती है दोस्तों डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल दोस्तों, डीएनए की। श्राइडेन सावन ने दिया था दोस्तों कोशिका का सिद्धांत, कौन सा? कोशिका का सिद्धांत। और आपके अल्टामान बेंडा ने दिया था माइटोकॉन्ड्रिया, याद रखना माइटोकॉन्ड्रिया। और जेम्स वॉटसन और रोजलैंड फ्रैंकलिन ने वैज्ञानिकों को इसकी सिद्धांत की क्या करते हैं, दिया जाता है संरचना। निम्नलिखित में से आपका कौन सा क्लाइनफेल्टर्स के सिंड्रोम का प्रतिनिधित्व आपका करता है? एक्स गुणसूत्र ट्राइसोमी है, बाईस प्लस एक्स एक्स वाई, ये होता है दोस्तों, ठीक है। ऐसे पुरुष जिसमें एक्स गुणसूत्र के अतिरिक्त होने के कारण महिला के लक्षण में पाए जाते दोस्तों, वो होते X X Y, option D. एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत दिया है दोस्तों, एक जीन एक एंजाइम। सामान्यतः एक जीन एक एंजाइम का नियंत्रण करने का क्या करती है, कार्य करती है। और यह सिद्धांत दिया था जी डब्ल्यू बीडल ई एल टोट, हमने टोटम ने दोस्तों, नाम ही अटपटाया ना, चलिएगा। ये वही दोस्तों साइंस का एक और टॉपिक पूरा। ये छोटी सी क्लास थी, मैंने ये सोचा कि आपको एक शानदार दोस्तों जल्द से जल्द साइंस के पूरा करवा दूं, उसके बाद आप रिवीजन वगैरह जो भी करना है आप कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। क्योंकि मैं अपने टाइम ज़्यादा नहीं खराब कर रहा दोस्तों, एग्जाम में ज़्यादा टाइम नहीं बचा, इसलिए मैं बड़ी क्लासें कम और छोटी क्लासों में द्वारा अपने जल्दी जल्दी टॉपिक करवाने का प्रयास करता हूँ। साथ में थ्योरी उतनी है लेकिन स्पीड फास्ट है, इसीलिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक जय हिंद जय भारत। अभी दस बजे, थैंक यू.